हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने IQ Neo 7 Android माइल फोन में आप जो है Notification History Setting को आपना Enable कैसे कर सकते हैं यानि कि On कैसे कर सकते हैं और यह Notification History Setting इनेबल होने के बाद ही Setting कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में मैं आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप यह वीडियो का हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मॉइल फोन में सैटिंग पेज आपको ओपन कर लीजिए Setting पेज में आपको नीचे यह option मिलेगा आपको notification करना है अब notification के इस page में आपको जो नीचे यह option मिलेगा notification history का ठीक है तो वो notification आपके इस notification पैनल में आपको दिखाई देते है ठीक है तो वो notification आपके सारे के सारे इस notification history के इस page में भी आपको दिखाई देंगे ठीक है अगर notification मान लीजिए आपके mobile phone से delete हो जाता है आपके notification पैनल से delete हो जाता है तो आपका वो notification जो delete हो गया वो भी notification आपको इस notification history के इस page में आपको दिखाई देगा तो इस setting जो इस तरीके से काम करती है आपकी notification history setting आपके phone में अब मैं आपको ये भी बता देता हूं कि कैसे आपने notification history setting को आप अपने mobile phone में shortcut तरीके से कैसे ढूंड सकते हैं इसके लिए iPhone का setting page है इसको आपको फिर से open करना है starting से open कर लिजिए ठीक है setting page में आपको सबसे उपर ये option मिलेगा search icon search icon पर आपको select करना है और यहाँ पर आपको search bar में type करना है notification history ठीक है setting का जो name है आपको यहाँ पर पूरा पूरा type कर देना है तो आपको नीचे की side ने option शो हो जाएग आपके mobile phone में